हर किसान भाई गाय और भैंस के खुर जो बढ़ जाते हैं, नाखून बढ़ जाते हैं, इनको ज़रूर कटवाया करें। बड़े नाखून होने पे गाय या भैंस कोई भी जानवर हो, बहुत ज़्यादा चलने में दिक्कत होती है जी। तो सभी से भाइयों से अनुरोध है कि हर भाई पैरों के जो नाखून बढ़ जाते हैं इनको ज़रूर कटवाया करें। बहुत से कारीगर हैं जो नाखून काटने का काम करते हैं, जिससे कि हमारी गाय या भैंस चलने में, उठने में, बैठने में किसी प्रकार की तकलीफ़ महसूस ना करें। तो इस वीडियो में आप देख पाएंगे इस गाय के खुर इतने बड़े थे भी कम से कम दो से तीन किलो नाखून इसके जो काटे गए, चलने में बड़ी दिक्कत थी। तो सभी भाइयों को राम राम, सभी भाइयों को राम राम, सत श्री अकाल, सलाम। तो जो भी भाई आज चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं वो सबसे पहले आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें और पास में दिए गए घंटी के निशान को ज़रूर से दबा लें जी, जिससे कि हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप एंजॉय कर सकें। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में आप देखेंगे कि एक गाय के इतने ज़्यादा नाखून बड़े हुए थे कि गाय को चलने में भी परेशानी हो रही थी। तो ऐसी गाय के आज शोपत राम जी देख सकते हैं नाखून काट रहे हैं और बड़े ही तसल्ली से, बड़े ही आराम से देख सकते हैं, बिल्कुल पैर नीचे से सीधा हो इस प्रकार देख कर काट रहे हैं। बहुत ही बड़े हुए इसके खुर थे, नाखून बहुत ज़्यादा बढ़ चुके थे, जिससे गाय को चलने में और उठने बैठने में भी परेशानी हो रही थी। तो सभी भाइयों से मैं एक बार फिर विनती करना चाहूँगा, जिनके घरों में भाइयों के गाय और भैंस हैं तो उन्हें नाखून ज़रूर कटवाया करें, क्योंकि अगर हमारे नाखून ज़्यादा बढ़ जाएं तो हमें कैसा महसूस हो या हमें भी कोई भी क्रिया करने में कितनी दुविधा होती है। तो इसी प्रकार गाय और भैंस को भी चलने में, उठने में, बैठने में परेशानी होती है, तो आप इनके खुर ज़रूर कटवाया करें। तो इसकी पूरी वीडियो आप देख सकते हैं किस प्रकार चारों पैरों में खुर काटे गए, नाखून जो काट कर बिल्कुल एक जैसे किए गए, बहुत ही आराम से। गाय भी आप देख सकते हैं आराम से, रेस्ट से आप देख सकते हैं बड़े ही आराम से गाय लेटी हुई है। तो इनको भी गाय को पता लगता है मेरे साथ क्या हो रहा है, लेकिन खुर नाखून काटे जा रहे हैं तो गाय भी इसमें आराम फील कर रही है। आप देख सकते हैं कितने खुर काटे गए, बहुत ज़्यादा। ये देख सकते हैं कितने गंदे हो जाते हैं नीचे से। कई गायों में तो ऐसी कंडीशन होती है नीचे से खुर गल जाते हैं, गंदगी हो जाती है उनमें। आप देख सकते हैं किस प्रकार के इसके खुर हैं, ये देख सकते हैं। ये नाखून नीचे से बिल्कुल गल चुके हैं, ना काटने की वजह से कई जगह गंदगी भर गई है। देख सकते हैं नाखून काट रहे हैं नीचे से, देख सकते हैं कैसे हो बिल्कुल एक जैसे साफ किए जाएंगे उनको, ये देख सकते हैं। अब इससे क्या चलने में और गाय को किसी प्रकार उठने बैठने में किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। ज़्यादा बढ़ चुके थे खुरन, ये देख सकते हैं। बड़े ही आराम पूर्वक इनको खुरों को सेट किया जा रहा है, ये देख सकते हैं। बहुत ही शानदार Sopet bhai का ये जो कार्य है बहुत ही अद्भुत है। गंगानगर लोकल में किसी ने अगर खुर कटवाने हो तो इनसे संपर्क कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर दे दूंगा। कोई भी भाई ने गंगानगर लोकल अगर गाय या भैंस के नाखून कटवाने हो तो इनसे संपर्क करके काट सकते हैं, क्योंकि ये गंगानगर लोकल के हैं। ये देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा, बड़े ही आराम से, बड़े हुई तजुर्बेकार ये कारीगर हैं। इनका पीढ़ी दर पीढ़ी ये कार्य रहा है नाखून काटने का, लंबे समय से बचपन से काट रहे हैं। तो नाखून काटने का इनका कार्य आप देख सकते हैं कितने आराम से इन्होंने पैरों को सेट किया है। और ये नाखून आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े आप देख सकते हैं काटे हैं, बहुत ही बड़े बड़े ये देख सकते हैं। अभी भी पैर पूरा सेट नहीं है इनके अनुसार, हम्म, ये देख सकते हैं। तो कोई भी भाई अगर घर पे भी कटवाए तो ये भी ध्यान रखें कि बार कच्चा नाखून ना कटे, पके पके हुए जो नाखून है एक्स्ट्रा जिनको कहा जा सकता है वो ही काटे जाएं। ये देख सकते हैं अभी भी इस गाय को थोड़ा खड़ा कर कर और काटने पड़ेंगे, क्योंकि खुर बिल्कुल सूखे हुए हैं। शायद कभी आज तक इस गाय के नाखून काटे ही नहीं गए, इसकी वजह से खुर बिल्कुल हार्ड हो चुके हैं, तो छिल भी नहीं रहे। तो इनको थोड़ा गाय को खड़ा कर कर बिल्कुल सॉफ्ट तरीके से इनको काटना पड़ेगा, ज़्यादा सख्त हो चुके हैं ये। तो सोबत जी सेट कर रहे हैं, फिर भी इसको खड़ा कर कर गाय को अब दोबारा से काटा जाएगा। ये देख सकते हैं खड़ा कर कर गाय खड़ी हो चुकी है, चारों पैर देख सकते हैं पीछे के कुल मिला के सेट हैं, आगे के अभी भी सेट नहीं है, तो इनको थोड़ा सा काटना पड़ेगा। और आगे के जो नाखून है अभी पूरी तरीके से सेट नहीं है, देख सकते हैं ऊंचे नीचे हैं, थोड़े अभी भी सेट करने पड़ेंगे जिससे कि गाय को किसी प्रकार की परेशानी ना हो चलने में, तो बिल्कुल भी ना। ये देख सकते हैं अभी भी सेट नहीं है, एक दूसरे के ऊपर चढ़ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इतने काटने के बावजूद भी सेट नहीं है, तो इससे पहले ये किस प्रकार के होंगे, गाय को कितनी तकलीफ महसूस होती होगी। ये पास में पैरों के बीच में देख सकते हैं कितने कितने बड़े काटे गए, यानी कि जितने बड़े खुर हैं इससे दो गुना पहले और बड़े थे जब काटे गए हैं, इससे दो गुना और बड़े थे। खुरों की जो शेप है वो भी ख़राब हो चुकी है।
तो जिन भी भाई ये वीडियो देख रहे हैं, सभी भाई वीडियो को शेयर करें। और जिन भी भाइयों के घर गाय या भैंस कोई भी एनिमल है तो सबसे पहले अगर उनके खुर बड़े हैं तो उनसे मैं विनती करना चाहूँगा भी उनके नाखून अगर बड़े हुए हैं तो नाखून को छोड़ ज़रूर कराएं, यानी कि कटवाएं ज़रूर, जिससे हमारे गाय या भैंस जो भी आपके घर में है उसको चलने में किसी प्रकार की तकलीफ़ ना हो जी। अब देख सकते हैं इनकी पूरी अच्छे सेट किया जा रहा है इनको। बहुत ज़्यादा पक चुके हैं, ये देख सकते हैं हार्ड हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा हार्ड हो चुके हैं, तो इनको काटने पड़ रहे हैं। थोड़े ऊंचे ज़्यादा बढ़ने के कारण जब चोट लगती है तो थोड़ा तकलीफ़ भी गाय महसूस कर रही है, लेकिन इससे हर दिन की जो राहत गाय को मिलेगी उठने बैठने में चलने में, वो बहुत ही ज़्यादा। अब गाय को लग रहा भी तकलीफ़ कर रहे हैं, लेकिन किसी प्रकार का कच्चा नाखून नहीं काटा जा रहा, बिल्कुल पके हुए पास खड़कर कटवाए जा रहे हैं Sopet bhai से। तो आप देख सकते हैं। तो आप किसी भी भाई के अगर घर किसी भी जानवर के नाखून बड़े हुए हैं तो सबसे पहले आप नाखून ज़रूर कटवा दें जी, जिससे कि हमारा जो भी गाय या भैंस है उसको उठने बैठने में कोई परेशानी ना रहे। तो देख सकते हैं बहुत ही शानदार कार्य करते हैं भाई, बहुत ही अच्छी इनकी कारीगरी कह सकते हैं, तजुर्बा इनका कह सकते हैं Sopet bhai का। बहुत ही अच्छा तजुर्बा है इनको नाखून और सींग काटने का। हर रोज़ ये पाँच या दस गाय या भैंस के नाखून काटते हैं, अच्छा इनका कार्य है। तो गंगानगर लोकल इनसे कोई कटवाना चाहे तो आप डिस्क्रिप्शन में नंबर दूंगा, इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो जिन भाइयों को डिस्क्रिप्शन का नहीं पता, वो जो भाई और वीडियो वगैरह देखते हैं तो उनसे कंफर्म कर ले डिस्क्रिप्शन कहाँ होता है। तो Sopet bhai का नंबर डिस्क्रिप्शन में होगा। तो नाखून बिल्कुल साफ हो चुके हैं, अब किसी प्रकार की परेशानी नहीं रहेगी। तो सभी भाइयों को आज का वीडियो कैसे लगा, सभी भाई वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हर भाई वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, जिससे कि किसी भी भाई के अगर घर नाखून बड़े हों तो वो ज़रूर कटाएं। गंगानगर लोकल के लिए Sopet bhai का नंबर दिया जाएगा, उन पर आप संपर्क कर सकते हैं। तो सभी भाइयों को धन्यवाद, राम राम सलाम, मिलते हैं और वीडियो में। नमस्कार जी।